मुरैना में बोली मायावती, कांग्रेस ने न केवल डॉक्टर आंबेडकर का अपमान किया, बल्कि BSP का जनाधार भी खत्म किया। दोस्तों, अगर आप चाहते मायावती देश की प्रधानमंत्री बने तो इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो पूरा देखें। मुरैना, मध्य प्रदेश के मुरैना में बसपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती ने शनिवार को कांग्रेस को जमकर घेरा। पार्टी प्रत्याशी करतार सिंह भड़ाना के समर्थन में आयोजित जनसभा में उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने न केवल डॉक्टर आंबेडकर का अपमान किया है, बल्कि बसपा के जनाधार को भी खत्म किया है। मायावती ने कहा कि कांग्रेस ने प्रदेश में सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग कर बसपा के लोगों को जेल में भी डाला है। कांग्रेस लोकसभा चुनाव में पार्टी के उम्मीदवारों को डरा धमकाकर उनकी खरीद फरोख्त कर रही है। गुना में पार्टी के उम्मीदवार को खरीद लिया है। बसपा अध्यक्ष ने कहा कि कांग्रेस बसपा से डरी हुई है, इसलिए लोकसभा चुनाव में बसपा प्रत्याशियों को डरा रही है और उन्हें खरीद रही है। बाबा साहब को नहीं दिया भारत रत्न सम्मान। मायावती ने कहा कि कांग्रेस की दलित विरोधी नीतियों का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि संविधान बनाने वाले बाबा साहब डॉक्टर भीमराव को उसने भारत रत्न का सम्मान तक नहीं दिया, जबकि वे उसकी सरकार में कानून मंत्री रहे। भारत रत्न देने का काम वीपी सिंह सरकार ने किया। इससे कांग्रेस की दलित विरोधी मानसिकता जाहिर होती है। सभा में मायावती के निशाने पर कांग्रेस ही रही। उन्होंने बीच में एक दो बार भाजपा के विरोध में भी बोला, लेकिन पूरा भाषण कांग्रेस के विरोध से शुरू हुआ और विरोध पर ही खत्म हो गया। तो दोस्तों, क्या आपके अनुसार सच में मायावती जी को देश का अगला प्रधानमंत्री होना चाहिए? मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए।